नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी के अपने इस YouTube चैनल JIWAN JINE KI KLA में। कैसे हैं आप सभी? I think स्वस्थ होंगे। अगर कोई सेहत संबंधी समस्या है या फिर सवाल है मन में तो लिख भेजें कमेंट्स के माध्यम से, हम आने वाले दिनों में उन टॉपिक्स पर आपके लिए वीडियो जरूर बना देंगे। फिलहाल आइए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं पुरुषों में अगर कमज़ोरी होती थी, यानी कि अगर किसी भी प्रकार की कमज़ोरी है तो उसको दूर करने के लिए क्या इस्तेमाल करना चाहिए। ये पहले से राजा महाराजा लोग भी यूज करते थे, ऐसे नुस्खे हैं। जी हाँ, पुराने राजा महाराजाओं के यहाँ आयुर्वेदिक वाजीकरण नुस्खे बनाने वाले विशेष वैद्य और हकीम रहा करते थे। ये आप सभी जानते हैं कि सभी राजघरानों में या राजा के यहाँ एक वैद्य रहते थे जो आयुर्वेदिक ग्रंथों के आधार पर जड़ी बूटियों, रसायनों और धातुओं से ताकत वाली दवाएं तैयार करते थे। इन जड़ी बूटियों में मौजूद ताकत देने वाले इंग्रेडिएंट्स के कारण राजा महाराजा सालों साल तक यंग और स्टेमिना से भरपूर रहते थे। हालांकि इन राजाओं के नुस्खों में कुछ काफ़ी महंगे आइटम हैं, जैसे कि सोना, चांदी, मोती वगैरह इस्तेमाल होते थे। इनको सभी लोग यूज नहीं कर सकते हैं, लेकिन कुछ एक ऐसी जड़ी बूटियां भी हैं जिन्हें आसानी से आप भी इस्तेमाल कर सकते हैं, वो आपको आसानी से मिल भी सकती हैं। तो हम आपको कुछ ऐसे ही आसान से उपलब्ध होने वाली जड़ी बूटियों के बारे में बताने जा रहे हैं जिनसे आप सभी लाभ प्राप्त कर सकते हैं इन जड़ी बूटियों के, अ, सहारे। आइए सबसे पहले जानते हैं, शिलाजीत का नाम आपने सुना होगा। इसका यूज कैसे करना है समझ लीजिए। कमज़ोरी, एनर्जी की कमी हो बॉडी में, इम्यूनिटी सिस्टम स्ट्रॉन्ग करना हो, बुढ़ापा जल्दी ना आए आप चाहते हैं, इरेक्टाइल डिसफंक्शन वगैरह के लिए आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। कैसे करेंगे तो चावल के दाने के बराबर, ध्यान से सुने, मात्रा अगर आपने इससे ज़्यादा किया तो फिर आपके लिए बहुत मुश्किल हो जाएगी। मात्रा का विशेष ध्यान रखें। चावल का एक जो दाना होता है बस उतना ही लेना है आपको। इसकी चुटकी भर भस्म को आपको एक चम्मच गाय के घी या शहद के साथ लेना है, अकेले यानी कि डायरेक्ट नहीं लेना है। अगर आप रेगुलर रूप से न लें तो बेहतर है। सप्ताह में एक या दो दिन आपने ले लिया बहुत है, आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा, आपको विशेष परिस्थिति में खास करके फ़ायदेमंद रहेगा। इसके अलावा अश्वगंधा, जी हाँ, इसका यूज क्या है तो ये कमज़ोरी को दूर करता है, थकान को दूर करता है, अगर लो स्पर्म काउंट है तो उसको बढ़ाता है, इम्यूनिटी के लिए बेस्ट औषधि के रूप में कार्य करता है। इस नुस्खे को कैसे इस्तेमाल करें तो जब आप सोने के लिए जा रहे हों उससे पहले दूध गुनगुना करके ले लीजिए एक गिलास और इसके साथ एक चम्मच अश्वगंधा पाउडर उसमें डालिए और उसका सेवन कीजिए, आपके लिए बहुत बेहतर रहेगा। इसके अलावा सफ़ेद मूसली, जी हाँ, इसका यूज है इरेक्टाइल डिसफंक्शन को बेहतर करने में, इनफर्टिलिटी को बढ़ाने में, इसके अलावा कमजोरी को दूर करने में, इम्पोर्टेंसी इम्यूनिटी के लिए या फिर बच्चा पैदा करने के लिए जो आवश्यक स्पर्म काउंट होता है उसके लिए बेहतर औषधि है ये। इसके अलावा अब बात करते हैं कि इसका इस्तेमाल आप कैसे करें। एक चम्मच मूसली पाउडर को आप मिश्री और दूध के साथ रोज सुबह शाम लीजिए, आपके लिए बेस्ट औषधि के रूप में कार्य करेगी। इसके अलावा शतावर, जी हाँ, इसका भी यूज इनफर्टिलिटी को बढ़ाने में, इरेक्टाइल डिसफंक्शन को बेहतर करने में, थकान दूर करने में, कमजोरी को दूर करने में, यूरिन प्रॉब्लम्स को सोल्व करने में काम आता है। इसके अलावा आप सभी जानते हैं इनफर्टिलिटी ये बढ़ाता है। अब इसका इस्तेमाल कैसे करेंगे? एक एक चम्मच मिश्री और गाय के घी के साथ आधा चम्मच शतावर का पाउडर ले लें और ऊपर से दूध पी लें, आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। इसके अलावा केसर, जी हाँ, इसका भी यूज सेम होता है। नुस्खा जानिए कैसे इस्तेमाल करना है। गुनगुने दूध में चुटकी भर केसर डाल करके रात को सोने से पहले लीजिए, आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। अब आप सोच रहे होंगे इतनी सारी औषधियाँ कैसे ले सकते हैं? जी नहीं, बिल्कुल नहीं, इनमें से कोई भी एक आप ले सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि एक ही लेते रहें। आप डिपेंड करता है आपकी सिचुएशन पर, आपको एक अगर सूट नहीं करती है तो इनमें से बदल करके भी आप ले सकते हैं, आपके लिए फ़ायदेमंद रहेंगी। किसी के लिए कोई ज़्यादा कार्य करती है तो किसी की बॉडी के लिए कोई ज़्यादा, तो आप इसको ट्राई भी कर सकते हैं बारी बारी से, आपके लिए जो सबसे बेस्ट रहती है उसको आप कंटिन्यू कर सकते हैं। इसके अलावा पुनर्नवा, जी हाँ, आधा चम्मच पुनर्नवा का पाउडर एक चम्मच शहद के साथ आप सुबह शाम लीजिए, आपके लिए बेस्ट रहेगा। आंवला भी ले सकते हैं आप, एक चम्मच आंवला का पाउडर लीजिए और बराबर मात्रा में मिश्री इसमें मिला लीजिए, सोने से पहले इसका सेवन कीजिए और ऊपर से गुनगुना दूध पी लीजिए, आपके लिए बेस्ट रहेगा। इसके अलावा इमली के बीज, जी हाँ, इमली के बीजों को भून करके उसका पाउडर बना लीजिए, दो चम्मच सुबह शाम मिश्री और गुनगुने दूध के साथ इसका सेवन कीजिए, इससे आपके शरीर की शक्ति बढ़ती है। किसी को अगर बच्चा नहीं हो रहा है तो उसको बच्चा होने की संभावना भी इससे बेहतर होती है। साथ ही साथ यंग रहता है आदमी और ताकतवर रहता है इन औषधियों के सहारे। तो ये आज की जानकारी रही आप सभी के लिए। ऐसी ही नई वीडियोज के लिए चैनल को SUBSCRIBE करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि नई वीडियो जब भी हम लेकर के आए नोटिफिकेशन आप सभी को सबसे पहले मिले। साथ ही साथ वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर किया करें, क्योंकि आपका एक छोटा सा प्रयास लाइक शेयर एंड कमेंट करने का बहुत से लोगों को लाभान्वित कर सकता है। सो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर करें। साथ ही साथ चैनल को SUBSCRIBE करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि नई वीडियो जब भी हम लेकर के आए नोटिफिकेशन आप सभी को सबसे पहले मिले। फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही, विदा लेते हैं आज के इस एपिसोड से। जुड़ेंगे नए एपिसोड में नई जानकारी के साथ। तब तक आप सभी खुश रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।